हेलो एवरीवन, मैं रोहित लेकर आया हूं आपके लिए फिर एक new notification. Uttam academy platform पर मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। सर एक न्यू नोटिफिकेशन आई है और सेना में ऑफिसर बनने के रिगार्डिंग बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है मैन और वुमेन बोथ्स के लिए। सर देखते हैं क्या नोटिफिकेशन है, क्या उसका प्रोसेस है, क्या क्राइटेरिया रखा है सर इंडियन army ने, और सर कैसे आप इंडियन army में short service commission के लिए आप सेना में ऑफिसर के लिए अपना चयन कर सकते हैं, कितने पद हैं, कौन सा एलिजिबल है, सर सब कुछ बताएंगे आपके लिए। सर वीडियो को शेयर करें और सब्सक्राइब करना, चैनल को बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा। उत्तम एकेडमी पे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको उत्तम एकेडमी प्लेटफॉर्म पर मिलेगी। सर देखते हैं क्या है। सर उत्तम एकेडमी ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है। सर देखने सेना में बने ऑफिसर ncc 52 special entry course और टेक्निकल मैन 59th और थर्टीएथ वुमेन कोर्स। देखो सर सरकारी रिजल्ट पे डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट सरकारी रिजल्ट है सर, सरकारी रिजल्ट पे आपको नोटिफिकेशन पे आप जाओगे तो सबसे आगे देखेंगे कि sir join Indian army short service commission SSC 59th man and thirtieth women entry online. Sir 26 को ये नोटिफिकेशन आया है, सर 26 को ये नोटिफिकेशन आई है। और सर क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि short service commission के लिए आप एप्लीकेबल, आप फॉर्म फिल कर सकते हो। सर क्या स्टार्टिंग है डेट, सर कब स्टार्ट होगी एप्लीकेशन बिगिन 8 तारीख से, 8 मार्च से आपकी नोटिफिकेशन स्टार्ट हो जाएगी, आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। और जिसकी लास्ट डेट क्या है सर, 6 अप्रैल है, 6 अप्रैल लास्ट डेट है सर। और इसमें क्या है लास्ट डेट, और सर इसकी कोई भी आपको फीस फी नहीं करनी है। जनरल वालों को बहुत कम ऐसे फॉर्म देखने को मिलेंगे कि जिसमें सर आपकी कोई फीस नहीं होगी। सर कोई फीस नहीं है आपकी, general OBC SC ST female सबकी कॉमन फीस है। आगे देखते हैं क्या है sir, Indian army SSC technical man and women age limit 22। Sir minimum age, minimum age अगर आपकी सर 20 साल से ज्यादा है, 20 साल से ज्यादा है तो आप सर फॉर्म को फिल कर सकते हैं, फॉर्म को फिल सकते हैं। और मैक्सिमम एज क्या होनी सर, 27 होनी चाहिए, मैक्सिमम क्या होनी चाहिए 27। कौन एप्लीकेबल इस पे sir, short service commission 59th man, sir course का नाम है 59th man और थर्टीएथ वुमेन। सर वुमेन का बाद में निकला था, वुमेन के बाद में स्टार्टिंग की थी, पहले मैन मैन ही short service commission लगते थे, लेकिन अब सेना में सर ये बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जो अब प्रेजेंट में अपनी माता और बहनें जो भी है सर, जो भी चल रही है, अब उनके लिए बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि आप सर सेना में short service commission के लिए एलिजिबल हैं। सर इससे अच्छी और गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके लिए क्या होगी, थोड़ी प्रिपरेशन करें, अपने आप को सर साबित करें। जो सर समाज में मिथ चल रहा है कि सर पुरुष ही है जो कुछ है, मैन ही है, सर आप उनको चेंज कीजिए, वुमेन्स आप भी आगे आइए और सर सेना में बढ़ चढ़ कर भाग लीजिए। Sir bachelor degree in engineering and related sir engineering वालों के लिए सर गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। क्या है कि सर आपको ओनली क्वालिफाइड शॉर्ट नोटिस किया जाएगा, आपको शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा, किसके हिसाब से, आपके जो मार्क्स है, आपके जो ग्रेजुएशन में फाइनल सीजीपी आया है, जो भी परसेंटेज आया है, उनकी एक कोई अपना क्राइटेरिया होगा उनका, जो सामने वाले इंडियन army वाले हैं उनका एक क्या होगा, क्राइटेरिया होगा। सर इतनी कट ऑफ से ऊपर वाले को हम डायरेक्ट क्या बुलाएंगे, डायरेक्ट एसएसबी के लिए बुलाएंगे। एसएसबी में सर एसएसबी के लिए बुलाएँगे। सर एसएसबी में आपको पता ही होता है क्या होगा क्या नहीं, वो बता देंगे सर। और सर ये अभी पोस्ट नहीं बताई है कौन से डिपार्टमेंट में आर्किटेक्चर की कितनी निकली है, मेंस के लिए वैकेंसी कितनी वुमेन के लिए निकली है, सभी ब्रांचेज सर इंजीनियरिंग की सर सभी सभी तो सर इंजीनियरिंग वालों अब तो सर अपना पूरा जी जान लगा दो, आपके लिए short service commission की तरफ से क्या आई है नोटिफिकेशन आई है। इंजीनियरिंग वालों स्पेशल आपके लिए सर, आपके लिए वीडियो बनाई मैंने सबके सब स्पेशल ज्वाइन इंडियन army. और, और क्या बताएँ सर, लिंक एक्टिवेट हो जाएगा सर 8 मार्च को। जैसे ही लिंक एक्टिवेट होगा आपको सर हम एक वीडियो और बना देंगे, शॉर्ट वीडियो आपको बता देंगे। और सर क्या होगा आपको बेसिकली बताता हूँ मैं। अब जो भी सर एक क्राइटेरिया रख देंगे कि सर इस कट ऑफ से ऊपर आप आ आ सकते हो, तो उसके बाद जाओगे तो आपका सर ओटीए चेन्नई में इसकी ट्रेनिंग होगी, short service commission होता है सर। सर आप बेसिकली आपका मिनिमम, मिनिमम क्या 10 साल तक आपको सेना में जॉब करनी होगी सर मिनिमम। आप उसके बाद अपनी, उसके बाद अपनी फर्दर एक्सटेंड कर सकते हो, 4 ईयर बाद में 4 ईयर एक्सटेंड कर सकते हो सर। 14 ईयर का आपका टाइम टर्न ओवर रहता है short service commission में। तो सर ऑप्शन होता है आपका सर, आपका सी आर ए वगैरह अच्छा है सर आपका, और आपकी रैंक वगैरह तो सर लेफ्टिनेंट कर्नल तक रिटायर आ जाती है। 14 ईयर में आप लेफ्टिनेंट कर्नल के पद पे से आप रिटायरमेंट दे देंगे आपको। 2 ईयर में आपको लेफ्टिनेंट बनते हो सर, पहले फिर पहले कैप्टन सर, फिर ऐसे ऐसे आपकी पोस्ट क्या होगी इंक्रीज होती रहेगी, आपका प्रमोशन होता रहेगा। अच्छी जॉब है सर, इससे अच्छी आप क्या नहीं जॉब सर। बोलते हैं कि सर short service commission अच्छा है या परमानेंट कमीशन अच्छा है, तो सर बेसिकली दोनों ही अच्छे हैं। अगर आप परमानेंट कमीशन में लास्ट तक नहीं रहते तो सर आपको उसमें भी नहीं बेनिफिट दिया जाता है किस चीज़ का, आपको भी उसमें पेंशन वगैरह कोई बेनिफिट नहीं, नहीं दिया जाता है। इसमें भी सर पेंशन वगैरह का नहीं है I think. और क्या है सर आपकी जो ट्रेनिंग होगी सर 49 वीक्स की ट्रेनिंग होगी, 49 वीक्स की आपको ट्रेनिंग होगी। कहाँ पे होगी सर? ओटीए चेन्नई में होगी। ओटीए चेन्नई सर एक टीईएस टेक्निकल एंट्री स्कीम जो ट्वेल्थ बेस पे होता है सर, उसी को एक परमानेंट, परमानेंट कमीशन के तौर पे देता है सर, वरना सारे ही ओटीए चेन्नई क्या देता है, short service commission देता है, short service commission देता है ओटीए चेन्नई। और क्या बेसिकली बात करेंगे सर, अच्छी जॉब है। और सर देखते हैं क्या रहता है अपना। ncc वालों के लिए भी स्पेशल निकली सर, ncc वालों के लिए, ncc वालों का भी निकला है। ncc में सर अगर आप ncc की भी रिक्रूटमेंट होती है, जैज बोलते थे जैज, अगर आपके लिए क्या सबसे कौन सा अच्छा होता है उनका ग्रेड, अगर आपके पास सी, सी सर्टिफिकेट है, सी सर्टिफिकेट है, अगर आप एलएलबी कर रहे हो और एलएलबी में 55% से आपके ज़्यादा मार्क्स है, उसे बोलते हैं सर जैज एंट्री। जैज उसे जैज के लिए एलिजिबल है। बता देंगे सर कितनी उसकी वैकेंसी, अभी नोटिफिकेशन नहीं आई है, 8 तारीख को आपको नोटिफिकेशन पता चल जाएगा कि कितनी उसकी निकली है। ncc वालों के लिए भी स्पेशल निकला course direct SSB. Sir SSB में क्या होगा, आपके पीपीएनडीटी फर्स्ट डे, फर्स्ट डे जो टेस्ट होता है पीपीएनडीटी Picture prescription and description test, उसे बोलते हैं पीपीएनडीटी। उसके हिसाब से आपको शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। जो बच्चे शॉर्ट लिस्टेड होते हैं उसको फर्दर आगे सेकंड राउंड में भेजा जाएगा। सेकंड राउंड में क्या होता है sir, GTO ground task officer होता है सर, जो वो आपको टास्क करवाएगा। जीटीओ होता है, आईओ होता है, इंटरव्यू ऑफिसर होता है, और क्या होता है सर, साइकोलॉजिस्ट ऑफिसर होता है सर, साइकोलॉजिस्ट ऑफिसर होता है सर। तो ये आपको सेकंड राउंड के लिए फर्दर क्वालिफाई करेंगे। जो भी बच्चा उनके हिसाब के सब कुछ खरा उतरता है तो उसको क्या होगा सर, फाइनल क्या होता है, फाइनल राउंड में फिफ्थ डे जो होता है उसके हिसाब से आपको मेरिट लिस्ट में आना पड़ेगा। तो सर ये सब कुछ मैंने बताया, जो कुछ भी अगर कोई भी फिर फर्दर आपका डाउट रहता है तो सर कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, हमारी टीम आपको जरूर ना जरूर रिप्लाई करेगी। Thank you, like and subscribe our page.